कि A and B दो वेक्टर है जिसका मैनिचूड 3 है अब B का मैनिचूड 2 by 3 है तो A x B एक युनिट वेक्टर है A x B एक युनिट वेक्टर है A x B मैनिचूड is equal to 1 होगा दिन फांट अंगल between A and B A और B वेक्टर के बिच का अंगल निकालना है तो मैनिचूड of A x B is equal to मैनिचूड of A into मैनिचूड of B into sin theta और theta is equal to this sin theta is equal to 1 तो मैनिचूड of A is equal to 3 है मैनिचूड of B के बारे मत पता है 2 by 3 इन्टो साइन फीटा और इसकूल तो थी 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 कैंसल तो साइन फीटा इसकूल तो वान भाई 2 तो थीटा इसकूल तो थाटे डिग्री पाई बाई 6 कोश्चन में 86 में कराई एरिया आप परिलोग्राम पता करना है एडिजेशन साइट्स गिवेन है परिलोग्राम का is a vector equal to i minus j plus 3 k vector and b vector equal to two i minus seven j plus k vector दो अदिसे साइड है फेजेशन साइड है फेक्ञेट्र आप पिलोग्राम प hatır88 राषकू थो थो दोनों का cross product का magnitude इसमें से 2 के बीच का एंगल पता नहीं है तो यह क्रोस भी निकाल लेंगे टू आई माइनस सेवन जे प्लस के क्रोस आई माइनस जे प्लस थिरी के तो इसका मैनिचूट क्या होगा पहले क्रोस प्रोड़क्ट निकालेंगे ए आई जे के 2-7, 1, 1-1, 3, i into minus 21 plus 1, minus j into 6 minus 1, plus k into minus 2 plus 7, i into minus 20, j into 15, k into 5, तेशा क्रोस प्रोड़क्ट मिल गया में माइनस 20, i minus 15, j plus 5, easy calculation के लिए हम 5 कॉमन भी कर लेंगे तो माइनस 4, i minus 3, j plus k, तो 5, इसका मैनिचूट निकालना है तो 16 plus 9 plus 1, 5, root under 26, आया एरिया एकुल तो निकालना है, निकालना है, बिच इस पर्पेंडिलर तो बोथ a plus b और a minus b, तो सबसे पहले a plus b निकालनेंगे, क्या एगा, एक वेक्टर, पलस b वेक्टर, तो दोनों वेक्टर को डारेट हम एड करेंगे, आय और आय, 2i, 2j, पलस j, 3j, 3k, पलस k, 4k, a plus b वेक्टर मिला, और a minus b वेक्टर निकालनेंगे, a minus b वेक्टर इसकॉल तो i minus i0, j minus 2j, minus j हुआ, k minus 3k, minus 2k, तो a minus b इसकॉल तो मिला हमें, आप कहरा है कि दोनों का परपेंडुगलर वेक्टर निकालना है, तो a plus b, a plus b वेक्टर और cross a minus b वेक्टर मालूम करना है, तो a plus b cross a minus b, तो a plus b cross a minus b, पहले वेक्टर मालूम कर लेंगे, अभी मैंक्चोर नहीं मालूम करना है, तो a plus b 2i, plus 3j, plus 4k, cross a minus b minus j, minus 2k, तो cross product निकालने के लिए, पहले यहां पर लिखेंगे, i, j, k, 2, 3, 4, 0, minus 1, minus 2, that is i into minus 6, plus 4, minus j into minus 4, plus k into minus 2, that is minus 2i, plus 4j, minus 2k, a निकाला है, cross b equal to, a plus b cross a minus b is equal to, लिकेंगे, minus 2i, plus 4j, minus 2k, a, इसका मिला में, a perpendicular of a plus b, और a minus b वेक्टर मिला में, अब इसका unit vector मालूम करने के लिए बोलाया, तीसे के मैंक्यूर से डिभाइड कर लेंगे, तीसका unit vector equal to, minus 2i vector, plus 4j vector, minus 2k, and cap vector is equal to, उरूट अंदर 4, plus 16, plus 4, 1 by 24, उरूट अंदर 24 मिला, minus 2i, plus 4j, minus 2, कि यहांपर minus 2 बाहर कोमन भी कर सकते, तो माइनस 2 बाहर आएगा, तो i minus 2j, plus k हो गया, और 24, थे 24, बाढ़ा दुनी 24, तू रूट अंदर 6 होगा, छेचर 24, तो तू केंसल हो जाएगा, माइनस 1 बाहर रूट 6, i minus 2j, plus k के लिखेंगे, यह निकले अब 87 का एटसर, 88 नमर पॉस्टर से बोला जा रहा है, प्रोजेक्शन आप व्यक्टर, i plus j plus k, on pi plus j minus 2 k, is 1y3, इसका मतलब है, दोनों का dot product निकालेंगे, pi plus j minus 2 k, dot i plus j plus k, और जिसके उपर प्रोजेक्शन निकालना, उसी का मेंट्चूर से डिवाइड करेंगे, तो रूट इंडर p square plus 1, plus 4, equal to 1 by 3, तो p plus 1 minus 2 by, रूट इंडर p square plus 5, equal to 1 by 3, फिर 3 into p minus 1 equal to, रूट इंडर p square plus 5 है, squaring बुल साट करेंगे, तो 9 into p square plus 1 minus 2p, equal to p square plus 5, so that is 9p square plus p minus 18p, equal to p square plus 5, that is 8p square minus p, 9, 9p square plus 9 into 1, 9p, 9, 9, minus 18p, plus 4, equal to 0, 4p square minus 9p, plus 2, equal to 0, यहाँ पर हम p की वारू निकालेंगे, quadratic equation से, तो middle term speed करलेंगे, 8p minus p, plus 2, equal to 0, तो 4p common करलेंगे, p minus 2, p minus 2, equal to 0, तो p minus 2 into 4p minus 1, equal to 0, तो p equal to 2, और p equal to 1 by 4, यह p की भेलो मिलिया, इफ ए वेक्टर और बी वेक्टर पता है, तो unit vector निकालना, along the a cross b vector, तो along the a cross b vector, unit vector निकालने के लिए, पर a cross b vector निकालते है, a cross b vector निकालते है, a cross b vector equal to, i, j, k, 4 minus 1 plus 1, 1, 2 minus 2, 1, so i into minus 1 plus 2, minus j into 4 minus 2, plus k into minus 8 plus 2, i minus 2, i minus 2, j, minus 6, k, तो a cross b मिला, vc vector की along unit vector निकालना है, a cross b by magnitude of a cross b निकालने, तो i minus 2, j, minus 6, k, by root ender of 1 plus 4, plus 36, तो 1 by root ender of 41, i minus 2, j, minus 6, k, एंसर आएगा, फिर 19 नमरों questions देखेंगे, question में 19 में कर रहे है, r vector given है, तो find the value of r cross j dot r cross k, तो पहले r cross j निकालनेंगे, r cross j, 3i minus 2j plus 6, k, cross j, तो 3i cross j, minus 2j cross j, तो 0 हो जाएगा, plus 6, k cross j, तो i, j, cyclic order में, clockwise, ये, clockwise direction में है, तो 3i, j, k, बन जाएगा, तो 3k, ये तो 0 रहे गया, 6, j, k, एकलाओबाई डरिशन में हो जाता है, k, j, इसलिए, minus i बन जाएगा, तो, minus 6i, plus 3k, r vector cross j vector, अब r vector cross k vector मालूम करते हैं, 3i, minus 2j, plus 6k, cross k vector, तो 3i, cross k, minus 2, j, cross k, plus 6k, cross k, तो यहाँ पर, देखने के लिए, आपर पर प्रेले लिख लेते हैं, i, j, k, nt clock by, ज़े clock by में, i cross j, i cross k, nt clock by में हो गया, तो, minus j होगा, minus 3j, to j cross k, तो, j cross k, nt clock में होगा, तो, plus हो जाएगा, i, बाकित जिरो रहे गया, तो, that is minus 2i, minus 3j, r cross k is equal to, तो, हमें दोनों का, dot product निकालना है, r cross j, dot r cross k, is equal to, minus 6i, plus 3k, dot minus 2i, minus 3j, तो, dot निकालने के लिए, same वाला के साथ, multiply करें है, 12i, dot i, dot i, तो, one हो जागा, बाकि सब जिरो हो जागा, फिर हमें निकालना है, r cross j, dot r cross k, minus, तो, total 12 हो गया, माइनस, तो, रिजल्ट जिरो हो जागा, तीस्टा मत्तब, इसकी वहलो जिरो हो आगा, कोर्ष्ण में 91 देखें, if a, b, c, आग, three non-zero unequal vectors है, unequal vector मत्तब, किनों का मैंनी चोर equal नहीं है, लेकिन a.b और a.c equal हो रहा है, to a and b-c के बीज का एंगल निकालना है, a vector और b-c के बीज का एंगल निकालना है, क्या होगा, तो since a.b minus b.c equal to 0 a, a.c equal to 0 हो जाएगा, यहाँ पे दिया गया है a.c equal to a.b, तो यहाँ पे हम a बाहा निकालना है, डॉट प्रोड़ट में b-c equal to 0, तो यह दो vector का dot product 0 हो गया, यह समत्व a vector perpendicular to b-c होगा, तो दोनों की बीज के एंगल 90 degree हो जाएगा, इसलिए एंगल between a vector and b vector is equal to 90 degree, a vector and b minus c vector is equal to 90 degree, 92 नमर question में देख रहे हैं क्या, a vector और b vector, तो find the value of lambda so that the a plus b और a minus b are orthogonal, orthogonal का मतलब होता है, दोनों vector perpendicular, perpendicular, इसना मतलब है a plus b dot a minus b, दोनों vector perpendicular vector है, तो दोनों का dot product 0 हो जाएगा, एक given है, तो दो vector का dot product 0 मतलब यहां पर लिख सकते हैं, magnitude of a square, और a dot b और b dot a equal होता है, तो cancel हो जाएगा, यहांपर detail लिखी देते हैं, a dot b minus a dot b हो जाएगा, और minus b dot b, तो b dot b magnitude of b square, इसना मतलब हो जाएगा, तो magnitude of a square is equal to magnitude of b square, अब मैंने चुद of a is equal to पता है, root under of 1 plus 1 plus 49, अब इसका square करना है, root under of b is equal to, modulus of b is equal to root under of 25 plus 1 plus lambda square, इसका square मालूम करना है, तो 51 is equal to 26 plus lambda square, तो lambda square is equal to 51 minus 26, यहांजागा 25, तो lambda square is equal to 25, और lambda is equal to plus minus 5, यहांजागा कि बालूम, फिर 93 नवर कोशन देखते हैं, यह सेम कॉंसेट पे आ रहा, X plus A dot X minus A dot, इस पो लिख सकते हैं, magnitude of A square minus magnitude of A square, magnitude of X square minus magnitude of A square equal to 12, and A is unit vector, तो magnitude of A is equal to 1, magnitude of X square equal to 12 plus 139, तो magnitude of X equal to root and draw of 13, minus 13 root and draw में नहीं लिखेंगे, A plus minus हम नहीं पे नहीं लिखेंगे, खाली पलास लिखेंगे, मोडला समीशा पॉजितिव होगा, projection of the A B plus C on A vector, तो projection of, on A vector, is equal to definition है, B plus C dot A vector by magnitude of A vector, अब यहाँ पे हमें A vector given है, B vector given है, C vector given है, तो सबसे पहले B plus C vector निकालते हैं, तो 3 A vector plus J vector plus 2 K vector dot A vector, A vector equal to 2 A vector minus 2 J vector plus K vector by magnitude of A vector, magnitude of A vector root under of 4 plus 4 plus 1, 6 होगा, minus 2 plus 2 by root under of 9, तो 6 by 3, तो 2 होगा, 95 का answer 2 आएगा, 96 नमर में देखेंगे, A and B are unit vector, तो नमर में देखेंगे, तो एगा, प्लस B is equal to 2 KOS TETA by 2, आव यहाँ पे पर देखेंगे, फर्मला हम लो जानते हैं, A vector plus B vector square equal to magnitude of A square, B square, plus 2 A B KOS TETA, तो A or B unit vector है, तो इसकी बहलों को प्रूब करना है, तो इसका square equal to A B 1, A B 1, और 2 KOS TETA हो जाएगा, फिर दोनों अग्वाड करने का बाद 2 आएगा, तो 2 कोमन कर लेंगे, तो यहाँ पर 1 plus KOS TETA हो जाएगा, इसको लिखेंगे ते हैं 2 plus 2 KOS TETA, तो 1 plus KOS TETA, मोड इसका प्रूब हो गया, 97 नमर कोश्चन बोला जारा आपकान दाएरिया, फोज वान साइड और एडागुनाल और रिपर्जिंटेट वाएदा, कोई नीशल वेक्टर देशन दिस, कोई नीशल वेक्टर है, और एक साइड और एक डागुनाल है, तो पहले फिगर बना के देखते हैं, गेवन आई, माना जे पलस के वेक्टर, एन वान डागुनाल है, तो वो नीशल है, अब तभी से पॉइंट से निकला है, तो इस डागुनाल इज पल्टो, फोर आई पलस, फाइव की बनागुनाल है, तो इसका हमें निकालना है, एरिया निकालना है, एरिया मालूम करने के लिए, पहले हैं यहां पर रिजल्टेंट वेक्टर, ये वेक्टर, और बी वेक्टर, ये वेक्टर, रिजल्टेंट आफ, ये वेक्टर प्लस, भी वेक्टर होता है, उसी दर से हमारे पास, एक साइड बोलेंगी और दूसेंने साट को और बिलते हैं। मतलब हम लीकलते हैं क्या इसका मत्लडाइन में यह पल्टू कि जरुटाइन रमें रक्टन स्वांज मार्यन जड़े में देंगा सैट करने से हमें अज달 एड्जेसेंट साड़ मिला तो वन डिगोनल वेक्टर मिल गया में गिवन एप 4i मैंने 4i प्लस 5k मैंनस वन साइड इसकोल टू मिला आई मैंने जे प्लस के देट इस थिरिया प्लस जे और मैंनस प्लस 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 के इमलिया अधर साड इकोल टू बी वेक्टर इसको बी वेक्टर हम कंसिडर करते हैं तो एडिया इसकोल टू मोडलस ओफ एवेक्टर क्रोस बी वेक्टर मैनिकूड ओफ एवेक्टर तो पता हो गया में यह वन साइड तो आई जे के झाए क्रश बी वेक्टर मैस प्लस तो 1 बेटर करक्पोंट मेठ एवेक्ट प्लस एवेक्टर घ्या minus 3 plus k into 3 plus 1 plus 3 1 plus 3 that is minus 5i minus j plus 4k is coming to the calling would be 25 plus 1 plus 16 to result in tiger 42 98 number question fund the unit vector perpendicular to each of the vector a vector and b vector तो इसमें भी किया वा कुश्चन साथ देशे डायट हम a vector cross b vector by magnitude of a vector cross b vector निकाल लेगे तो यह हमारे unit vector निकलेगा जो कि दोने वेक्टर का perpendicular होगा तो हम यहाँ पर करते हैं यह vector i j k a cross b vector निकालेंगे तो 4 3 1 2 minus 1 2 that is i into 6 plus 1 minus j into 8 minus 2 plus k into minus 4 minus 6 that is 7i minus 6 j minus 8 k और इसे के magnitude निकालेंगे that is 7i minus 6 j plus 10 k by root of 49 plus 36 plus 100 that is 1 by root of 100 या जगास यह 85 185 इसका रिशन करेंगे तो और 7i minus 6 j minus 10 k question 1 99 में देख रहे हैं हम लोगा है a plus b plus c vector is equal to 0 given है magnitude of a 3 है magnitude of b 5 है magnitude of c 7 है तो हमें a dot b b dot c और c dot a मालूम करने के लिए बोला जा रहा है तो हम लोग जानते है magnitude of a vector plus b vector plus c vector square is equal to a square magnitude of b square plus magnitude of c square plus 2 a dot b vector plus b dot c vector और plus c dot a vector होता है तो a plus b plus c equal to 0 है तो हमें जानते है magnitude of a is 3 to a 9 magnitude of b is 525 and magnitude of c is 7 to a 49 plus 2 a dot b plus b dot c plus c dot a so a dot b plus b dot c plus c dot a is equal to 2 into required so a dot b plus b dot c plus c dot a is equal to 83 by 2 question number 100 we are taking it find a magnitude and b magnitude if magnitude of a is equal to 2 into magnitude of b given to a map a plus b dot a minus b a vector plus b vector dot a vector minus b vector is equal to 12 given to you happy looking a a dot a the a dot a to magnitude of a square over a dot b plus b dot a minus b dot b the property of vector b dot a magnitude of a square a dot b b dot a equal over cancel ho jayga minus magnitude of b square equal to 12 to magnitude of a equal to two magnitude of b given to magnitude of a equal to two magnitude of b equal to k consider karamne so magnitude of a is equal to k so magnitude of b is equal to ky2 so we have put karamne equation magnitude of a square that is k square of plus b square k square by 4 equal to 12 to 3 k square equal to 12 into 4 the k square equal to 16 k is equal to 4 to magnitude of a is equal to 4 then magnitude of b is equal to 4 by 2 to 4 by 2 to question number 101 question number 101 question 101 में बोला जा रहा है if the sum of two unit vector a and b a unit vector है और b unit vector है इसका भी में में जोर्ट जोर्ट है दोन्य यूनिट यूनिट रेक्टर का सब यूनिट रेक्टर ही होता है आब एपरूब करना है इसका मतलब मैं जोर्फ ए मायनस बी रेक्टर एक्टो रूट थीं होगा एंट्रूब करना तह एपलस ठीम इक्टो Г मैंनीचुट ओस्कॉर्टी डूट फिस बड़ थी होता है ними शोक्त चीजरं मैंनी सुलंड जोगा मनीचुट डीड़ कम मोली कौर मैंनी बचेतर। तो 2a.b, तो कट जाने से a.b की जो value मिला minus 1 by 2, हमें निकालना है a minus b magnitude का mode, तो इसका square equal to magnitude of a square plus magnitude of b square minus 2 magnitude of a into magnitude of b into cos, या इसे हम लोग इतना detail ने करके magnitude of a square plus magnitude of b square minus 2a dot b लिखे, तो हमें magnitude of 1 हो गया, magnitude of b 1 हो गया, 2a dot b equal to minus 1 by 2 है, तो 1 plus 1 plus 1, 3, तो magnitude of a minus b is equal to root under 3, ये प्रूब करना था, ये प्रूब हो गया, 102 नमर कोशन देखते हैं, 102 कोशन नमर में b same, magnitude of a given है, magnitude b given है, तो magnitude of a cross b, हम निकाल लेंगे, यहाँ पर a cross b given है, a cross b vector equal to magnitude of 3i plus 2j plus 6k, ऐसा लिख सकते हैं, बिकाज a cross b vector हमें given है, तो fund the angle between a vector and b vector, a cross b equal to magnitude of a into magnitude of b into sin theta, theta जो है a और b के बीच का angle होता है, magnitude of this vector is equal to 9 plus 4 plus 36, 49 square root 7 आएगा, तो magnitude of a 2 given है, magnitude of b 7 given है, और यह sin theta हो गया, equal to 7, 7, 7 cancel, तो sin theta is equal to 1 by 2, तो यह इसका मतब theta is equal to 30 रिली, तो a और b vector के बीच का angle 30 रिली मिल गया,